जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी माह के तीसरे सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। 15 फरवरी से 21 फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थितियां क्या होंगी, कौन सा ग्रह राशि बदलने वाला है, कौन सा ग्रह अस्त होगा और इन ग्रहों का जो प्रभाव है वो आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, किस तरह के परिवर्तन आपको इस सप्ताह में देखने को मिलेंगे। तो ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं 15 फरवरी से 21 फरवरी तक के कुंभ राशि फल के बारे में। और अगर हम इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति देखें कि कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, तो 19 फरवरी का जो दिन होगा, इस दिन गुरु बृहस्पति जो कि आपकी लग्न में बैठे हुए हैं, कुंभ राशि में हैं, ये अस्त हो जाएंगे। और ये एक बड़ा परिवर्तन होगा कि कुंभ राशि में गुरु का अस्त होना, जिससे जो सूर्य यहाँ पर विराजमान है, जो बुध यहाँ पर विराजमान है, तो बुधादित्य योग जो बना है उसका पूर्ण प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। तो एक ये ही परिवर्तन इस सप्ताह में होने वाला है। बाकी सूर्य पहले ही राशि बदल चुके हैं तेरह फरवरी के दिन। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति पंद्रह फरवरी से कर्क राशि से चलते हुए तुला राशि तक जाएगी। कर्क, सिंह, कन्या और तुला, इन चार भावों में चंद्रमा रहेंगे और इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी परिवर्तन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ये जो सप्ताह का प्रथम दिन होगा पंद्रह फरवरी, सोलह फरवरी के दिन पूर्णिमा तिथि भी है, जो कि एक बड़ा ही उत्तम या कह सकते हैं सिद्ध दिन माना जाता है पूर्णिमा तिथि का। और इस दिन योग भी बहुत अच्छे बनेंगे। एक तो इस दिन पुष्य नक्षत्र रहेगा, पुष्य नक्षत्र में पूर्णिमा आएगी और सौभाग्य नाम का योग भी बनेगा। तो अब विस्तार से जान लेते हैं कि 15 फरवरी से 21 फरवरी का जो समय है ये आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो देखिए, इस सप्ताह में धन लाभ के शुभ संयोग बन रहे हैं, जो आपके द्वारा किए गए निवेश से आपको लाभ की प्राप्ति कराएंगे और आपको फायदा होता हुआ नजर आएगा। सेहत में भी काफी बदलाव नजर आ सकता है आपको इस इस सप्ताह में। कार्यक्षेत्र में अगर किसी तरह का तनाव है तो उस व्यर्थ के तनाव को आप ज्यादा ना बढ़ाएं, संयम से काम लेंगे तो बेहतर रहेगा। आप हर परिस्थिति, हर स्थिति को अच्छे से समझ पाएंगे, उस पर ध्यान दे पाएंगे, क्योंकि संयम के साथ आप अच्छे निर्णय भी ले सकते हैं और संयम के साथ ही आप काम में लाभ भी पा सकते हैं।
कुछ लोगों को अनचाही जगह पर तबादला हो सकता है या फिर कार्यक्षेत्र में आपको किसी दूसरे व्यक्ति का काम भी करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा। तो ये थोड़ा सा आपको परेशान करने वाली चीज़ हो सकती है। लेकिन चुनौती कैसी भी हो, चाहे आपके ऊपर वर्कलोड ज़्यादा हो, लेकिन आप उसका सामना करेंगे और पूरे साहस के साथ अपने काम को आप कंप्लीट भी कर पाएंगे। इन दिनों में आपके इष्ट मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, जिनके साथ मिलकर आप इस सप्ताह में काफ़ी कुछ एंटरटेनमेंट के लिए आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं। अगर आप एक कारोबारी हैं तो आप किसी योजना से जुड़ सकते हैं और वहाँ कुछ बड़ी इन्वेस्टमेंट के बारे में विचार कर सकते हैं। लेकिन जहाँ आपको थोड़ा रिस्क दिखाई दे रहा हो, वहाँ ज़्यादा सोच समझकर आपको काम करना होगा। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय नहीं लेना है और पेपर्स को अच्छे से आपको ध्यान दे लेना है। अगर पैतृक संपत्ति है, पैतृक संपत्ति या फिर कोई निजी मामले में आपको कोई कोर्ट का कोर्ट केस चल रहा है तो ये सप्ताह आपके लिए अच्छा रह सकता है किसी पैतृक संपत्ति के लिए। तो वहाँ जो है स्थितियाँ आपको अपने फेवर में होती हुई दिखाई देंगी, तो उस लिहाज से ये जो सप्ताह है ये अच्छा कहा जा सकता है। चंद्रमा की जो स्थितियाँ होंगी वो कई तरह के परिवर्तन आपको दे सकती हैं। खेल कूद जैसी गतिविधियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। जो जातक स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं, जो स्टूडेंट हैं, जो स्पोर्ट्स से जुड़े हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा समय है। जीवन में कुछ नयापन लाने का समय है। खुद को स्वस्थ तो रखेंगे ही, साथ ही साथ रचनात्मक चीज़ों से जुड़ने का मौका भी मिलेगा। अगर आप विदेश से जुड़ा हुआ व्यापार करते हैं तो आपके लिए पूरा सप्ताह बहुत अनुकूल है। आपको कई नए स्रोतों से जुड़ने का मौका मिलेगा, लाभ अर्जित करने का मौका मिलेगा और सफलता प्राप्त होगी। जिस भी काम से आप जुड़ेंगे, जिस भी काम में आप मेहनत करेंगे, वहां से अपार सफलता मिलने की संभावनाएं हैं। इसके लिए आपको शुरुआत से ही तैयार रहना है, सही रणनीति बनाने की जरूरत होगी। साथ में ये भी आपको समझने की जरूरत होगी कि शायद ही ऐसा कोई घर होता हो जहां सदस्यों के बीच में मतभेद नहीं होता हो। तो इसीलिए आपको अपने परिवार के मुद्दों को आम लोगों से, दूसरे लोगों से या परिचितों से साझा करने से बचना होगा, वरना आप खुद को दूसरों के बीच हास्य का पात्र बना सकते हैं। तो चीज़ों को आसानी से सुलझाने की कोशिश करनी होगी, वरना मानसिक रूप से भी थोड़ी सी परेशानी सप्ताह के मध्य में आपको हो सकती है। आपके कार्यस्थल पर वो सभी लोग जो आपको किसी न किसी तरह से आपको नेगेटिव बना देते हैं, आपके अंदर आपकी जो सोच है उसको नीचे कर देते हैं, तो ऐसे लोगों से आपको बचना होगा।
आपको अपने मनोबल को बढ़ाना होगा और अपने मनोबल की वृद्धि के साथ ही आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। तो उनकी बातों पर ध्यान न देकर, उनकी बातों पर गौर न कर कर आपको अपने लिए, अपने कामों की तरफ आपको ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। और जब आप हर कार्य को पूरा करने का प्रयास करेंगे तो निश्चित ही अपने पूरे कार्य को आप कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों की ज्यादा बातों पर आपको ध्यान नहीं देना है। देखिए, स्टूडेंट्स के लिए ये पूरा सप्ताह बहुत विशेष होने वाला है, क्योंकि इस समय आप अपनी मेहनत के दम पर अच्छे रिजल्ट हासिल कर सकते हैं और कामयाबी भी हासिल करेंगे आप। और इस कामयाबी से आपकी उन्नति होगी, आपकी तरक्की होगी, जिससे आपका और आपके परिवार का समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। तो बहुत कुछ बताता है ये सप्ताह। और जो सप्ताह का अंतिम समय होगा 19 फरवरी, तब गुरु जो है, जो आर्थिक स्वामी, आर्थिक स्थिति के आपके स्वामी हैं, वो अस्त हो जाएंगे। सूर्य लगन में बैठे हैं, बुध भी लगन में बैठे हैं, बुधादित्य योग का निर्माण हो जाएगा। तो बुधादित्य योग का पूर्ण प्रभाव आपको मिलेगा। खासतौर से व्यापारियों को बड़ा अच्छा रिजल्ट यहाँ मिलने वाला है, जो इस राशि के व्यापारी हैं, क्योंकि बुधादित्य योग कहीं ना कहीं व्यापारियों के लिए उनके भाग्य को चमकाने वाला साबित हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो कुछ शुरुआत में थोड़ा सा मन में मायूसी रह सकती है, लेकिन मध्य में साधारण स्थितियां बन जाएंगी। आपके द्वारा किए गए अपने पार्टनर को प्रभावित करने के जो प्रभाव है वो अच्छे रहेंगे। आपका जो इंट्यूशन अच्छा है उसका जो लाभ है वो आपको मिलेगा। और अगर वैवाहिक जीवन की बात करें तो जीवन साथी के प्रति आपके प्रेम में इजाफा होगा, उनके साथ खास समय आप व्यतीत कर पाएंगे, स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। सप्ताह के अंत में कुछ यात्राएं आप कर सकते हैं जो व्यापार से जुड़ी हुई होंगी और ये यात्राएं आपके लिए शुभ परिणाम लेकर आएंगी। कुछ पुरानी यादें ताजा होंगी जिनसे मन प्रसन्न रहेगा। आप स्वयं के साथ किसी भी निर्णय पर आप पहुंच सकते हैं, अपनी स्थितियों को खुद आप संभाल सकते हैं। अब अगर हम आपके उपाय की बात करें कि क्या उपाय आपको करना चाहिए, देखिए शुभ दिन अगर बात करें तो इस पूरे सप्ताह में आपके लिए 15, 16 और 18 ये तीन दिन बहुत ही शुभ हैं। बहुत अगर शुभ कार्य, महत्वपूर्ण कार्य करने हैं। और प्रतिदिन हनुमान की उपासना करें। शनिवार के दिन विशेष रूप से सुंदरकांड का घर में ही बैठकर पाठ करें और हनुमान जी को बूंदी का प्रसाद चढ़ाएं। बहुत उत्तम ये उपाय है, आपके लिए बड़ा अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।